Welcome to our YouTube channel Chemistry by Saad Anwar.
तो जी हाँ, जो डियर स्टूडेंट, जो चीज़ आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो है soil, sediments and dust analysis. Soil क्या है, सेडिमेंट्स क्या है, स्लज क्या है और डस्ट एनालिसिस क्या है। हम सॉइल एनालिसिस करेंगे, देखेंगे सेडिमेंट क्या है, स्लज क्या है, सीवेज स्लज और डस्ट एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं सॉइल की तरफ कि सॉइल क्या है। सॉइल को ग्रीक में कहते हैं पीडोस। ग्रीक जो कि यूनानी ज़ुबान का लफ्ज़ पीडोस, इसका मतलब है सॉइल। और जो टर्म पीडोस्फेयर है, pedosphere is a term is used to denote the soil cover of the terrestrial part of the earth. ज़मीन का वो हिस्सा जहाँ खुश्की है, जहाँ इंसान, जानवर, फसलें, जंगल, जहाँ खुश्की है, खुश्क टेरेस्ट्रियल पार्ट है, उस हिस्से पे जो सॉइल कवर है उसको हम पीडोस्फेयर कहते हैं। पेडालॉजी क्या है? Pedology is the science of soil, यानी कि सॉइल को पढ़ते हैं। इसमें हम सॉइल को एनालाइज करते हैं, सॉइल को स्टडी करते हैं, उन सब चीज़ों को देखते हैं। फिर हम देखते हैं कि सॉइल क्या है। सॉइल मेन कंपोनेंट है बायोस्फीयर का, वाइटल लेयर है हमारे प्लेनेट का, पॉपुलेटेड बाय वेरियस ऑर्गेनिज्म। यहाँ मुख्तलिफ ऑर्गेनिज्म रहते हैं, एक छोटे बैक्टीरिया से लेकर एक छोटे बैक्टीरिया से लेकर एनिमल्स और ह्यूमन तक। और आज आज तो सॉइल पे वायरस भी आया हुआ है, यानी कह लीजिए कि वायरस से लेकर बड़े बड़े एनिमल्स और ह्यूमंस तक ये सारे ऑर्गेनिज्म सॉइल पे रहते हैं। तो सॉइल इन सब का मस्कन है, इन सब के रहने की जगह है। Soil provides a central link between different biospheric compartments. तो soil is main characteristic feature of terrestrial environment. Main characteristic feature of terrestrial environment, जितना भी टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट है उसका जो मेन है वो सॉइल है। क्या करता है? फिजिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। Soil provide physical support for all terrestrial organism, ताकि वो उस पर रह सकें। सॉइल का एक और बड़ा अहम फ़ायदा है कि सॉइल सप्लाई करता है nutrients. Soil also supply nutrients. कौन से न्यूट्रिएंट्स? जो लिविंग ऑर्गेनिज्म को चाहिए, जो प्लांट्स को चाहिए ताकि वो ग्रो करें। प्लांट्स ग्रो करेंगे, एनिमल उन प्लांट्स को, उन प्लांट्स पे ग्रेजिंग होगी एनिमल की। इसी तरह न्यूट्रिएंट्स हैं सॉइल पर, और जितना भी हमारा टॉक्सिक पोल्यूटेंट्स है ये भी सॉइल ही इसको हैंडल करती है, इसको अब्जॉर्ब करती है।
चंद इंपॉर्टेंट यूजेस हैं सॉइल के, वो देख लेते हैं। Few important uses of soil. Soil have numerous uses, बहुत से यूजेस हैं। लाइक हम फसलें उगाते हैं, growing crops without which no human or animal could survive. बग़ैर फसलों के उगाए तो ना इंसान ज़िंदा रह पाएगा ना ही जानवर। जो अर्लीस्ट ह्यूमन सिविलाइजेशन थी, जो पहले के ह्यूमन सिविलाइजेशन थी, वो स्प्रंग अप, वो कैसे हुई थी? उन्होंने सीखा, उस वक्त के इंसान ने ये सीखा कि एग्रीकल्चर किस तरह करनी है, सॉइल पे फसलें किस तरह उगानी है। जब उसने ये सीख लिया कि सॉइल की कल्टीवेशन किस तरह करनी है, एग्रीकल्चर किस तरह करनी है, तो उस वक्त की तहजीबें तहजीबों ने परवान चढ़ा। और आज भी जो दुनिया की आबादी है उसका fifty percent, fifty percent world population ये फार्म्स में रहता है, ज़मीनों में रहता है। देखें, ये फार्मर की बड़ी अहमियत है। कहा जाता है कि एक डॉक्टर, एक वकील, एक बिजनेसमैन की हमें हर वक्त ज़रूरत नहीं पड़ती। बीमार होते हैं तो डॉक्टर की ज़रूरत पड़ेगी, किसी मुकदमे मुकदमे में पड़ते हैं तो वकील की ज़रूरत पड़ेगी, कुछ ख़रीदना है तो मार्केट जाएंगे, लेकिन नाश्ता करना है तो फार्मर की ज़रूरत है, दोपहर का खाना खाना है तो फार्मर की ज़रूरत है, शाम का खाना खाना है, कुछ भी खाना है तो फार्मर की ज़रूरत है। तो ये सॉइल बड़ा इंपॉर्टेंट रोल करती है ये फार्मिंग के लिए। It is impossible to destroy the whole soil cover. इंसान के लिए ये तो मुमकिन नहीं कि जितना भी सॉइल कवर है उसको तबाह कर दे, तो फिर वो क्या करता है, उसने क्या किया, degrade the quality of soil, soil की क्वालिटी को डिग्रेड कर दिया। सॉइल की क्वालिटी को इस हद तक डिग्रेड कर दिया कि कुछ जगहों पे सॉइल यूजलेस हो गई और इवन डेडली हो गई, फसलें उगाना उसने छोड़ दी। In fact many early civilization died out. दर हकीकत जो पहले की तहजीबें थीं, बहुत सारी तहजीबों का इंतकाल हो गया, उनकी डेथ हो गई, क्योंकि उस वक्त की जो ज़मीन थी उसने उन्होंने उस ज़मीन को इस लेवल तक डिग्रेड कर दिया था, सॉइल कवर इतना ज़्यादा डिग्रेड कर दिया था कि इस पॉइंट तक डिग्रेड कर दिया था कि सॉइल ने फसलों को उगाना छोड़ दिया, सॉइल की कैपेसिटी ख़त्म हो गई कि वो एग्रीकल्चर को एग्रीकल्चर जो है उसको सस्टेन कर सके। जब एग्रीकल्चर ख़त्म हो गई तो फूड सप्लाई रुक गई, फूड सप्लाई रुक गई तो जो वर्ल्ड पॉपुलेशन थी वो उसको कहत का सामना हुआ और बहुत सारी अर्ली जो सिविलाइजेशन थी उनकी डेथ हो गई। सॉइल है क्या? सॉइल की अगर हम केमिस्ट्री देखें तो soil is a mixture of a minerals, mixture of a minerals हैं। इस पे वाटर है, एयर है, लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते हैं। सॉइल बनती कैसे है? How soil are formed? Soil are formed by weathering. बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है weathering of parent rock. Weathering क्या है? वेदरिंग कहते हैं ब्रेकिंग डाउन ऑफ रॉक्स, चट्टानों की तोड़ फोड़। ये दो तरह की होती है, वेदरिंग दो तरह की होती है, मैकेनिकल वेदरिंग और केमिकल वेदरिंग। जो मैकेनिकल वेदरिंग है उसमें टेम्परेचर चेंज, अब्रेजन वगैरह आती है और केमिकल वेदरिंग में हाइड्रोलिसिस और ऑक्सीडेशन का प्रोसेस होता है। क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल को देखें तो सॉइल्स को हम साइज़ ऑफ मिनरल की बेस पे क्लासीफाई कर सकते हैं। साइज़ ऑफ मिनरल की बेस पे क्लासीफाई कर सकते हैं। कौन कौन से साइजेस? चार तरह के हैं, clays, silt, sand, gravel. Gravel कहते हैं बजरी को। तो जो सिल्ट क्या है, क्ले तो मट्टी होगी, सैंड रेत होगी। क्ले और सैंड के सेंटर की एक चीज़ है, बीच की चीज़ है सिल्ट। सॉइल पोल्यूशन पे बात कर लेते हैं कि सॉइल पोल्यूशन कैसे होती है, इसके फैक्टर्स कौन से हैं। The human use of soil, the human use of soil can lead its deterioration by the introduction of a various polluting substance. इंसान सबसे बड़ी वजह है सॉइल की पोल्यूशन का। उसका नुकसान क्या है? ऑर्गेनिक मैटर सॉइल का डिग्रेड हो जाता है, जिससे सॉइल की ज़रख़ेज़ी में, फर्टिलिटी में बहुत कमी आती है। Lowering of the fertility of the upper soil layer. Degradation of a soil organic matter, जो सॉइल का ऑर्गेनिक मैटर है अगर उसको डिग्रेड कर दिया जाए तो सॉइल की ज़रख़ेज़ी बहुत कम हो जाती है, फर्टिलिटी डिक्रीज़ हो जाती है और सॉइल फिर एग्रीकल्चर पर्पस के लिए यूज़ नहीं, यूज़ नहीं रह सकती, यूज़ नहीं किया जा सकता सॉइल को एग्रीकल्चर पर्पस के लिए अगर सॉइल की फर्टिलिटी डिक्रीज़ हो जाए। कुछ फिजिकल फैक्टर्स को देख लेते हैं जो पोल्यूशन कॉज करते हैं। उनमें सबसे मेन चीज़ केमिकल सब्सटेंस है। Soil quality determines its actual and potential use. अगर किसी इलाके की, किसी जगह की सॉइल क्वालिटी का तअय्युन करना हो, सॉइल क्वालिटी को डिटरमिन करना हो, तो हम ये देखते हैं कि वहाँ एग्रीकल्चर की क्या सूरत हाल है। अगर अच्छा एग्रीकल्चर है तो हम कहेंगे कि सॉइल की क्वालिटी अच्छी है। आपने एक एक चीज़ सारी पढ़ पढ़ लेनी है। फिर चलते हैं मेंटेनिंग गुड सॉइल क्वालिटी। अगर हम चाहते हैं कि सॉइल क्वालिटी को मेंटेन करें और हम चाहते हैं कि गुड सॉइल क्वालिटी हो और हम चाहते हैं कि मिनिमाइजिंग एयर सॉइल पोल्यूशन हो, सॉइल पोल्यूशन को मिनिमाइज़ करें और पोल्यूशन को डिग्रेड करें, तो, तो ये हमारी हाईएस्ट प्रायोरिटी पे होना चाहिए कि सॉइल की क्वालिटी अच्छी हो, सॉइल पोल्यूशन को मिनिमाइज़ करें, डिग्रेडेशन करें। ये बात हमारी हाईएस्ट प्रायोरिटी पे होनी चाहिए और ये हाईएस्ट प्रायोरिटी पे होती है फॉर नंबर ऑफ रीज़न। कौन कौन सी रीजंस हैं, कौन कौन सी ऐसी रीजंस हैं कि हम चाहते हैं कि सॉइल क्वालिटी गुड हो, अच्छी सॉइल क्वालिटी को मेंटेन करें और पोल्यूशन को मिनिमाइज़ करें। चूँकि सॉइल हमें देती है, क्या देती है? सॉइल प्रोटेक्ट करती है हमारे फूड सप्लाईज को फ्रॉम टॉक्सिक सब्सटेंस से, अगर ये जो हमारे टॉक्सिक सब्सटेंस हैं ये सॉइल में अकुमुलेट हो जाएं तो इसके बड़े ही हार्मफुल इफ़ेक्ट होते हैं हमारी फसलों पर, और फूड चेन में जब एंटर हो जाएं तो बड़ा नुकसान होता है। दूसरा, हम चाहते हैं कि सॉइल को प्रोटेक्ट करें, पोल्यूशन को मिनिमाइज़ करें, पोल्यूशन को सॉइल की डिग्रेडेशन से बचाएं ताकि हमारा जो ग्राउंड वाटर सप्लाई है वो प्रोटेक्टेड रहे। To protect our ground water supply, ground water supply को प्रोटेक्ट करने के लिए हमें चाहिए ऐसी सॉइल जिसकी क्वालिटी अच्छी हो। फिर सरफेस वाटर को प्रोटेक्ट करने के लिए, सरफेस वाटर कौन सा वाटर है, जो जैसा कि हमारा जो सरफेस पे है, नदी, दरिया, इनको हमने कंटेमिनेशन से बचाना है, पेस्टिसाइड से बचाना है, केमिकल्स से बचाना है, तो हमें सॉइल को बचाना होगा पोल्यूशन से और सॉइल की अच्छी क्वालिटी को मेंटेन करना होगा। कुछ मेजर केमिकल पोल्यूटेंट्स हैं पीडोस्फेयर में, सॉइल में। वो कौन कौन से पोल्यूटेंट्स हैं? रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स। ये जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है ये बड़ी वजह है सॉइल की पोल्यूशन की। Organic chemicals like herbicide, fungicide और हैवी मेटल्स, जो बहुत सारे heavy metals like mercury, cadmium, lead वगैरह, ये भी सॉइल के पोल्यूशन की वजह बनते हैं। एसिड सॉइल के पोल्यूशन की वजह बनते हैं। एसिड कहाँ से आते हैं? एक तो इंडस्ट्रियल वेस्ट में बहुत सारा एसिड होता है, फिर एसिड रेन भी एसिड की वजह बनती है। तो ये सब चीज़ें सॉइल को पॉल्यूट कर देते हैं, सॉइल को, सॉइल की, सॉइल पोल्यूशन की वजह बनते हैं। स्लज, अब हमारा टॉपिक है कि स्लज क्या होता है, तो अब हम डिस्कस करेंगे sludge. What is sludge? Large quantities of sludge are generated in municipal sewage treatment plants. ये जो म्यूनिसिपल सेवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स हैं, म्यूनिसिपल सेवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो गटर वगैरह का सिस्टम है, इससे ये स्लज, ये वज-, ये वजह है स्लज की। अप्रॉक्सीमेटली, अप्रॉक्सीमेटली वन से लेकर टू परसेंट जो वेस्ट वाटर है ये हमें वेट स्लज देता है, और एक बंदा, एक शख्स, एक इंसान पर पर्सन टू से लेकर थ्री लीटर स्लज प्रोड्यूस करता है। टू से लेकर three litre sludge per person each day produce कर रहा है। तो total dry solid content of sludge varies between point two five percent to twelve percent, जिनमें सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट ऑर्गेनिक मैटर होता है। स्लज की ये कंपोजिशन है, तो आप इसको देख लें कि एक दिन में स्लज टू से लेकर तीन लीटर हर बंदा स्लज प्रोड्यूस करता है, और स्लज की ये कंपोजिशन है। स्लज किस चीज़ पर मुश्तमिल होता है? स्लज इज़ कंपोज्ड, इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Sludge is composed largely of highly polluting substance and it undergoes various treatment at sewage work.
स्लज में बहुत सारे पोलूटेंट्स पोलूटेंट्स होते हैं, बहुत सारी नुकसानदेह चीज़ें होती हैं, हार्मफुल कंपोनेंट्स होते हैं स्लज में। सबसे ज़्यादा हार्मफुल कंपोनेंट स्लज में क्या होता है? पैथोजन। पैथोजन जो बीमारियों की वजह बनते हों। पैथोजन क्या है? Virus, bacteria, protozoa, eggs of parasitic worm वगैरह, यानी कि मुख्तलिफ़ तरह तरह की बीमारियों की वजह बनते हैं ये पैथोजन। तो ये सारे के सारे पैथोजन स्लज में पाए जाते हैं। स्लज में जो पोलूटेंट्स की कंसंट्रेशन है, हैवी मेटल्स की कंसंट्रेशन है, वो बहुत ज़्यादा हाई होती है, एक्सट्रीमली हाई होती है। ये जो गटर से चीज़ें निकलती हैं ये स्लज है, तो इसमें पोलूटेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। अब इस सेवेज का जो सीवेज स्लज है, इसका सॉइल पे इफ़ेक्ट क्या है, एप्लीकेशन क्या है। अब हम ये जो इस सीवेज स्लज को हम किन किन मकासद के लिए यूज़ कर सकते हैं सॉइल पे। Application Application of sewage sludge to soil has been widely practiced for several decades. Soil sludge जो कि बहुत नुकसानदेह चीज़ है, इसको सॉइल पे इस्तेमाल किया गया इस सीवेज स्लज को, इसको एग्रीकल्चर के तौर पर इस्तेमाल किया गया। आपने सुना होगा बहुत सारे इलाकों में फसलों को, खेतों को गटर का पानी लगा देते हैं, उसका नुकसान भी है, थोड़ा बहुत फ़ायदा भी है। वो फ़ायदा क्या है, हम फ़ायदा देखते हैं। स्लज स्लज सॉइल कंडीशनर के तौर पर काम करते हैं, सॉइल कंडीशनर के तौर पर रोल प्ले करते हैं और vegetable garden, golf courses, parks वगैरह में ये इस्तेमाल करते हैं हम इनको, जो कि एक अच्छी बात तो नहीं है लेकिन ये किया जाता है। इन द यूएस उसकी वजह यह है कि स्लज में, सीवेज स्लज में कुछ ऐसा ऑर्गेनिक मैटर, कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो ये प्लांट्स की ग्रोथ का किरदार अदा करते हैं। यूएस में क्या है कि 10 टू 12 परसेंट जो स्लज है उसे कमर्शियल यूज़ पे, कमर्शियल यूज़ के तौर पर उसको मार्केट किया जाता है और उसका बहुत सारे कमर्शियल यूज़ उसको किया जाता है। To provide a partial replacement for expensive fertilizers. जो महंगी महंगी खादें हैं, हमारा किसान गरीब है, हमारा फार्मर गरीब है, एशिया का फार्मर गरीब है, वो महंगी खादों को, एक्सपेंसिव फर्टिलाइज़र को अफोर्ड नहीं कर सकता, तो फिर स्लज यूज़ कर लेता है। खेतों को, फसलों को, सब्जियों को, बागों को, पार्कों को स्लज, सीवेज स्लज का पानी लगा देता है, क्योंकि सीवेज स्लज में कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो प्लांट ग्रोथ पे बड़े अच्छे असरअंदाज करते हैं, प्लांट ग्रोथ के लिए चाहिए होते हैं, रिक्वायर्ड होते हैं प्लांट ग्रोथ के लिए।
तो स्लज को इस्तेमाल करने से पहले बेहतर है कि थोड़ा सनलाइट वगैरह से इसको ट्रीट किया जाए ताकि कुछ पैथोजेंस को डिस्ट्रॉय किया जाए, कुछ टॉक्सिक ऑर्गेनिक सब्सटेंस का लेवल को डिक्रीज़ किया जाए। स्लज की अगर कंपोजिशन की बात करें तो स्लज में जो न्यूट्रिएंट्स कंटेंट हैं वो कौन से हैं, उनकी क्या परसेंटेज है। स्लज में जो न्यूट्रिएंट्स कंटेंट हैं, न्यूट्रिएंट्स कंटेंट वो नाइट्रोजन 3.3 परसेंट है, फास्फोरस 2.3 परसेंट है और पोटाशियम 0.3 परसेंट है और ये बहुत कम परसेंटेज है। तो अगर हम स्लज को पौधों की ग्रोथ के लिए इस्तेमाल करें तो इसमें एन पी के है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाशियम है, तो पौधों की ग्रोथ का किरदार अदा करते हैं ये sludge. In most application sewage sludge can provide adequate supplies of nutrients for plant growth, लेकिन ये जो पोटाशियम और फास्फोरस है इसके कंटेंट बहुत लो होते हैं। The suitability of a sludge the suitability of a sludge for a particular soil application has to be carefully assessed and several factors have to be considered. अगर सॉइल एप्लीकेशन में आपने स्लज इस्तेमाल करना है तो अंधाधुंध सीवेज स्लज को सॉइल एप्लीकेशन में इस्तेमाल नहीं करना, बल्कि बहुत सारे फैक्टर्स और को असेस करना है, बहुत सारी चीज़ों को देखना है। ये देखना है कि कौन से खेत हैं, मिसाल के तौर पर अगर वेजिटेबल्स हैं, ऐसी फसलें हैं जो ऐसी क्रॉप्स हैं जो ज़मीन में हैं, लाइक गाजर हो गई, मूली हो गई, तो उसको ये गटर का पानी नहीं देना चाहिए। लेकिन अगर आपने किक्कर उगाने हैं, शीशम उगाने हैं, तो उनको आप स्लज उनकी ग्रोथ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इन सारे फैक्टर्स को क्या आपने एग्रीकल्चर करनी है, फॉरेस्ट करनी है, ज़मीन कैसी है जहां आपने अप्लाई करना है स्लज, जिस जगह पे अप्लाई करना है वहाँ का ग्राउंड वाटर कैसा है। अगर ग्राउंड वाटर बहुत नीचे है तो शायद हम स्लज को इस्तेमाल कर पाएँ, लेकिन अगर ग्राउंड वाटर बहुत नीचे नहीं है और हम स्लज इस्तेमाल करें उस ज़मीन पे, तो स्लज में जो ऑर्गेनिक पोलूटेंट्स हैं, हैवी मेटल्स हैं, चांस है कि वो हैवी मेटल्स और वो ऑर्गेनिक पोलूटेंट्स ज़ेर ज़मीन पानी को आलूदा करें और ज़ेर ज़मीन पानी की अंडरलाइंग ग्राउंड वाटर की पोल्यूशन की वजह बने। तो जो सॉइल एप्लीकेशन है स्लज की, उसको रेगुलेट करती है गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट उसको देखती है और देखना भी चाहिए गवर्नमेंट को। फिर स्लज में पैथोजेंस हैं। पैथोजन क्या हैं? जो बीमारियों की वजह बनते हैं। स्लज में ऑर्गेनिक मैटर है। ऑर्गेनिक जो मैटर है स्लज में, उसका एक बड़ा अच्छी चीज़ ये है कि वो फसलों की ग्रोथ का किरदार अदा करता है। लेकिन उसका एक बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि मॉस्किटो, फ्लाइज और रोडेंट्स जो कुतर कर खाते हैं, चूहे वगैरह, इनकी ब्रीडिंग का ब्रीडिंग में रोल प्ले करते हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि जो जोहड़ होते हैं, गंदे पानी के जोहड़, गंदे पानी के जोहड़ों में मच्छरों की बहुतात होती है। गंदे पानी के जोहड़ मक्खियों से ढके हुए होते हैं, क्योंकि गंदे पानी के जोहड़ों में स्लज, सीवेज स्लज में ऑर्गेनिक मैटर होता है और ऑर्गेनिक मैटर ये फ्लाइज मॉस्किटोज़ की ब्रीडिंग में बड़ा अहम किरदार अदा करता है। तो जहाँ ऑर्गेनिक मैटर होगा वहाँ फ्लाइज और मॉस्किटो की ब्रीडिंग होगी, इनकी ये बहुतात हो जाएगी, भरमार हो जाएगी। और ये और जहाँ मक्खियाँ मच्छर ज़्यादा होंगे वहाँ फिर पोटेंशियल रिस्क है डिजीज़ का कि वहाँ बीमारियाँ भी होंगी। इस स्लज में न्यूट्रिएंट्स हैं, जैसा कि हमने पहले देखा नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाशियम न्यूट्रिएंट्स हैं, कुछ टॉक्सिक सब्सटेंस हैं, हैवी मेटल्स है लाइक कैडमियम हो गया, मरकरी हो गया, और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं इस स्लज में। मिसाल के तौर पे क्लोरीनेटेड हाइड्रोकार्बन स्लज में पाया जाता है। ये क्लोरीनेटेड हाइड्रोकार्बन ये जो चरने वाले जानवर हैं, जो ग्रेजिंग एनिमल हैं, उनके लिए बड़ा नुकसानदेह है, बड़ा टॉक्सिक है। फिर हम देखते हैं कि सेडिमेंट्स क्या है। Sediment form in water bodies as a result of gravitational settling of suspended matter. जो वाटर बॉडीज़ में सस्पेंडेड मैटर है due to gravitational force, due to gravitational pull, अपने वज़न की वजह से वो सस्पेंडेड जो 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 सस्पेंडेड मवाद है, सस्पेंडेड मटेरियल है वाटर बॉडीज़ में, वो ज़ेर ज़मीन तह नशी हो जाता है ड्यू टू अपना ग्रेविटेशनल पुल, ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से, उसको हम सेडिमेंट्स कहते हैं। Sediments form in water bodies क्यों? As a result of gravitational settling. In fast flowing river, ऐसे दरिया जहां बहाव पानी का बहुत तेज़ हो, fast flowing rivers, small particle may remain suspended while in still waters most suspended particle will settle to the bottom. जहां पानी का बहाव बहुत तेज़ हो वहाँ जो छोटे छोटे पार्टिकल हैं वो सस्पेंडेड रहते हैं, पानी में सेडिमेंट्स नहीं बनते। लेकिन जो खड़ा पानी होता है, जो स्टिल वाटर है, जो खड़ा पानी है जिसमें पानी का कोई बहाव नहीं है, कोई टर्बुलेंसी नहीं है, तो उसमें ये सस्पेंडेड पार्टिकल सेटल डाउन हो जाते हैं और ये सेडिमेंट्स बन जाते हैं। Considerable sedimentation takes place in estuaries where there is a reduction in the river flow velocity. देखें ऐसी जो भी जगह जहां पानी का बहाव कम होगा, पानी के बहने की फ्लो वेलोसिटी कम होगी, तो वहाँ क्या होगा, सस्पेंडेड पार्टिकल सेडिमेंट्स बनकर नीचे बैठ जाएंगे। Considerable sedimentation takes place in estuaries where there is a reduction in the river flow velocity due to mixing with seawater, and this can result in the formation of a muddy tidal flats.
A sedimentation is a continuous process. Sedimentation एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, मुसलसल होता रहता है sedimentation. Analysis of a sediment cores can provide a historical record of the chemical composition of a suspended particle. अगर हम जो सेडिमेंट्स कोर हैं, जो ज़ेर ज़मीन पानी की तह में जो बैठा हुआ सेडिमेंट्स है, इसका हम एनालिसिस कर पाएँ तो इससे हमें तारीख़ का पता चलता है कि ये कितना पुराना है, यहाँ जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनका हिस्टोरिकल रिकॉर्ड क्या है, इस इस पानी का और यहाँ जो दूसरे जानदार हैं उनका हिस्टोरिकल रिकॉर्ड, ये सब चीज़ें हमें पता चल सकती हैं। The depth of the sediment core is a proportional to the time going back from the present. यानी कि सेडिमेंट कोर की एनालिसिस से हमें वहाँ की जिस इलाके की जिस जगह की सेडिमेंट है वहाँ की हिस्ट्री मालूम पड़ सकती है। Toxic substances may accumulate in sediments. In sediments में जहरीले सब्सटेंस जमा हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर organic compound of low solubility and high molecular mass may be absorbed into sediments. ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड जिनकी सॉल्युबिलिटी बहुत कम है, हल नहीं हो सकते, मोलेकुलर मास बहुत हाई है, तो ज़ाहिर बात है ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड ने फिर बैठना ही है पानी में, पानी में हल हो नहीं सकते, वज़न ज़्यादा है, हाई मोलेकुलर मास है, तो फिर वो सेडिमेंट्स में अब्जॉर्ब हो जाते हैं ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। फिर क्या होता है जब ये ऑर्गेनिक कंपाउंड सेडिमेंट्स में अब्जॉर्ब हो जाते हैं, वहाँ ऑर्गेनिज्म इनको कंज्यूम करते हैं, अपने खुराक के तौर पर इनको इस्तेमाल करते हैं। कौन से जो जो पानी में जो जानदार हैं वो इनको खुराक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। अब ये हैं तो टॉक्सिक सब्सटेंस, जिसकी वजह से एक तो इन एनिमल्स मुतासर होते हैं, इन एनिमल्स में अक्सर की डेथ हो जाती है, या अगर इंसान इन एनिमल्स को खाए बतौर ख़ुराक तो इंसान इनसे मुतासर होता है। वो वाले टॉक्सिक सब्सटेंस जिनका सॉल्युबिलिटी कम है और मोलेकुलर मास ज़्यादा है, low solubility and high molecular mass, ये वाले सब्सटेंस अब्जॉर्ब हो जाते हैं सेडिमेंट्स में। और जब सेडिमेंट्स में अब्जॉर्ब हो जाते हैं, अब सेडिमेंट्स कहीं जाते नहीं, सेडिमेंट्स हमेशा तह में बैठे रहते हैं, तो पानी में पाए जाने वाले ऑर्गेनिज्म उन सेडिमेंट्स में से उन सेडिमेंट्स में से जब अपनी खुराक को लेते हैं, फीड लेते हैं वहाँ से, जैसा कि मछलियाँ हो गई, मसल्स वगैरह हो गए, तो ये ऑर्गेनिक टॉक्सिक सब्सटेंस उन एनिमल्स को एक तो नुकसान पहुंचाते हैं, दूसरा अगर वो एनिमल्स इंसान यूज़ करे बतौर खुराक, बतौर फूड, तो इंसान उससे मुतासर होता है। ख़ास तौर पे हार्बर्स में जो सेडिमेंट्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा हैवी मेटल्स होते हैं।
फिर बात करते हैं डस्ट की। डस्ट क्या है? Dust in the urban environment are of the greatest concern because of the presence of a many toxic substance and the potential exposure of children who often play in the street, school, yard, parks, etc. शहरी आबादी में जो शहरी माहौल है, अर्बन इन्वायरमेंट है, वहाँ के रहने वालों का सबसे बड़ा मसला डस्ट है। बच्चे बाहर खेलते हैं, स्कूल जाते हैं, लोग बाहर फिरते हैं, तो उनका एक्सपोजर होता है टॉक्सिक सब्सटेंस में, और ये टॉक्सिक सब्सटेंस सारे के सारे डस्ट में पाए जाते हैं। डस्ट की वजूहात क्या हैं? The main source of the main source of a road dust is the deposition of atmospheric aerosol particles. देखें, फ़ज़ा में इस बहुत डस्ट है, बहुत ज़्यादा, इसलिए कहा जाता है कि मास्क पहन के बाहर निकलें। बाहर से जब वापस घरों को आएँ तो अपना मुंह धो लें, हाथ धो लें। गाड़ी में ट्रैवल कर रहे हैं तो कोशिश करें कि शीशे गाड़ी के चढ़ा लें। बाहर निकल रहे हैं तो रुमाल से चेहरे को ढक लें ताकि डस्ट से बचें, क्योंकि डस्ट सिर्फ मट्टी नहीं है, डस्ट में बहुत सारे टॉक्सिक सब्सटेंस है जिनसे हमारा एक्सपोजर होता रहता है। कौन से टॉक्सिक सब्सटेंस? जो इंडस्ट्री से आते हैं, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ से आते हैं, ख़ास तौर पे पेंट से आते हैं। Particle larger than 10 picometer in diameter are deposited quite rapidly to the earth surface under the influence of gravity. वो पार्टिकल जिनका साइज 10 10 पिकोमीटर है वो डेपोजिट होना शुरू हो जाता है, अर्थ सरफेस से नीचे आना शुरू हो, जा, हो जाता है ग्रेविटी की ग्रेविटी की वजह से। Major route of exposure to atmospheric aerosol is by inhalation. हम जो सांस लेते हैं तो उससे बहुत सारी एटमॉस्फेरिक एरोसोल्स, फ़ज़ा में पाए जाने वाले ज़र्रात हमारे सांस के ज़रिए हमारे सांस के ज़रिए हमारे जिस्म में उतरना शुरू हो जाते हैं और नुकसान की वजह बनते हैं। ख़ास तौर पे जो ग्रेटेस्ट हमारा कंसर्न है डस्ट से, उसमें है रोड डस्ट में, उसमें लेड है। लेड कहाँ से आता है रोड डस्ट में? लेड देखें, लेड रोड डस्ट में कहाँ से आता है, ज़रा सोचें। लेड पाया जाता है गाड़ियों के धुएं में, गाड़ियों के धुएं में बहुत लेड है, बसों के धुएं में बहुत लेड है, ट्रैफिक में बहुत लेड है। तो रोड डस्ट में लेड बहुत होता है और लेड एक हैवी मेटल है, बहुत नुकसानदेह है। लेड पॉइजनिंग इससे हो जाती है और बहुत सारे मसले होते हैं। फिर हम देखते हैं कि सॉइल टेस्ट, डस्ट टेस्ट और स्लज टेस्ट।
इन सब के जो टेस्ट है ना वो कॉमन है, उसका प्रोसीजर सेम है कि सैंपल लेना होता है, सैम्पलिंग करनी होती है। The method described in this video lecture are intended made mainly for soil analysis. अभी जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो हम सॉइल एनालिसिस के लिए डिस्कशन करेंगे, लेकिन एक बात याद रहे कि जो सॉइल एनालिसिस का प्रोसीजर है वो इक्वली एप्लीकेबल है, बिल्कुल एप्लीकेबल है डस्ट और सेडिमेंट स्लज एनालिसिस के लिए। Soil test, soil test are widely used in agriculture. Agriculture में सॉइल टेस्ट किया जाता है, क्यों किया जाता है? ताकि किसान को पता चले कि टाइप ऑफ फर्टिलाइज़र कौन कौन सी है, कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स हैं और कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स उसको चाहिए ताकि उसकी फसलें अच्छी ग्रो करें। Soil tests are widely used in agriculture in order for farmers to determine the amount and type of fertilizers to obtain high crop yield. किसान चाहता है कि जिस ज़मीन में उसने फसल उगानी है, फसल लगानी है, उसका कोई उसे सॉइल टेस्ट करके दे ताकि उसे पता चले कि कितनी अमाउंट में यहाँ फर्टिलाइज़र है और कितनी अमाउंट में फर्टिलाइज़र उसको चाहिए, कौन-कौन सी टाइप की फर्टिलाइज़र पहले से ही ज़मीन में है और कौन-कौन सी फर्टिलाइज़र उसको चाहिए ताकि उसकी फसलों की ग्रोथ अच्छी हो। तो सॉइल टेस्ट की ये अहमियत है। The most common test involve routine nutrient measurement. इसमें हम N P K, nitrogen, phosphorus, potassium की मेजरमेंट करते हैं। सॉइल टेस्ट किट्स होती हैं, soil test kits are portable laboratories are commercially available. मिसाल के तौर पे हैश, ये सॉइल टेस्ट किट्स हमारी हेल्प करती हैं कि हम सॉइल को एनालिसिस करें। For farming purpose field test are carried out once every two, two और थ्री इयर्स। इतने टाइम के बाद हमें इस सॉइल का टेस्ट करना चाहिए, फील्ड का टेस्ट करा लेना चाहिए, कर लेना चाहिए। फिर सैम्पलिंग एंड सैंपल प्रेपरेशन है। देखें जब आपने टेस्ट करना है सॉइल का या स्लज का या डस्ट का, तो आपको वहाँ से एक सैंपल चाहिए होता है, सैम्पलिंग करनी पड़ती है पहले। Sampling of inhomogeneous media such as soil, dust, sludge and sediments present some difficulties. और ये सैम्पलिंग बड़ा आसान काम नहीं, इसमें बड़ी मुश्किलात होती हैं। And sampling program should be carefully planned from the outset if representative and meaningful results are to be obtained. यानी अगर आपको मीनिंगफुल रिजल्ट चाहिए, आपको सही सुथरा बिल्कुल क्लियर वाज़े रिज़ल्ट चाहिए, तो आपको सॉइल का सैंपल अच्छी तरह लेना होगा, सैम्पलिंग अच्छी करनी है। अगर आप सैम्पलिंग सही करेंगे, सैम्पलिंग क्या है? सैंपल को कलेक्ट करना, to collect a representative portion is called sampling. अगर आप सही तरह से सैम्पलिंग कर पाएंगे तो ही आपको एक मीनिंगफुल रिजल्ट मिलेगा। The objective of a monitoring program should be clearly defined. आपको पता होना चाहिए कि आप सैम्पलिंग क्यों कर रहे हैं। आपको मिसाल के तौर पर अगर आप किसी ज़मीन में ये देखना चाहते हैं कि इस पे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम का क्या लेवल है या नमकियात का क्या लेवल है, तो आपको पता होना चाहिए, बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, ताकि उसी हवाले से फिर आप सैम्पलिंग कर पाएँ। The depth of a soil sampling depend on the aims of monitoring. देखें, आपने जो सॉइल एनालिसिस करना है उसको उस, उस आपका एम्स ऑफ मॉनिटरिंग क्या है, कि आप क्यों कर रहे हैं, आपका मकसद क्या है, उसके तहत से फिर आप सॉइल सैम्पलिंग करते हुए डेप्थ लेंगे। यानी अगर आप आपने ये देखना है कि ऊपर ज़मीन के ऊपर वाले हिस्से से सैंपल लेकर सॉइल का ज़मीन के ऊपर वाले हिस्से से लेकर सैम्पलिंग करनी है कि या कुछ खोद कर थोड़ा सा आगे जाकर ज़मीन का वो पोर्शन उसको सैंपल लेकर उसकी एनालिसिस करनी है, तो ये बात आपको पता होना चाहिए। In studies of agriculture crop nutrition the top 20 to 25 centimeter is usually adequate as this is a zone where much of the root uptake of a nutrients takes place. यानी डेप्थ ऑफ सॉइल सैम्पलिंग का आपको पता होना चाहिए। ज़मीन के कई तहें हैं, कई हिस्से हैं। जो छोटी फसलें हैं वो तो ज़मीन के ऊपर वाले कवर में ही होंगी, पच्चीस से पच्चीस से बीस, पच्चीस, तीस सेंटीमीटर तक उनकी रूट्स हैं, तो आप फिर उतना ही खोदेंगे ज़मीन सैम्पलिंग के लिए ताकि उसी का एनालिसिस आप करेंगे। Analysis of upper layer is also relevant in understanding soil interaction with other environmental compartments and the pathways of pollutants between them. For example, देखें सॉइल के एक तो अपर लेयर है, फिर सॉइल की लोअर होराइजन है, लोअर लेयर कह लें, तो आपको पता होना चाहिए कि आपने अब सॉइल की अपर लेयर का एनालिसिस करना है या लोअर लेयर का एनालिसिस करना है। अगर अपर लेयर की बात करें तो अपर लेयर के सॉइल जो है, सॉइल का जो अपर लेयर है उसका ज़्यादा इंटरेक्शन है इन्वायरमेंट के साथ, पॉल्यूटेंट्स पहले वहाँ आते हैं। Atmospheric dust particle, fertilizers, pesticide, sewage sludge, ये सब सॉइल की सतह पर पहले डेपोजिट होते हैं। पहले पहल atmospheric dust particle, fertilizer, pesticide, sewage sludge, ये सब चीज़ें, ये सब केमिकल सॉइल की अपर लेयर पर डेपोजिट होते हैं। फिर वहाँ से चांस है कि परकुलेट करें, सॉइल की लोअर लेयर की तरफ ये जाना शुरू हो, सरफेस वाटर की तरफ जाएं और सरफेस वाटर को भी डिस्ट्रॉय करें। लोअर होराइजन यानी लोअर लेयर से भी आप सैंपल ले सकते हैं और ले लेकर एनालिसिस करना चाहिए। ये देखना चाहिए लोअर लेयर, लोअर लेयर से, लोअर होराइजन से हम सैंपल क्यों लेंगे, ये देखने के लिए कि जो अपर लेयर पे पॉल्यूटेंट्स थे वो किस हद तक सरायत कर गए हैं, सरायत करके हैं, पहुंच गए हैं लोअर लेयर तक। अगर लोअर लेयर की सैम्पलिंग नहीं करेंगे, लोअर लेयर के एनालिसिस नहीं करेंगे, तो हमें नहीं पता चलेगा कि अपर लेयर के, अपर सॉइल लेयर के पॉल्यूटेंट्स कितनी सरायत करके हैं ज़ेर ज़मीन। फिर टाइम ऑफ सैम्पलिंग भी बहुत मैटर करता है।
टाइम ऑफ सैम्पलिंग का भी हमें पता होना चाहिए। Time of sampling is an important factor in soil analysis. मिसाल के तौर पे कुछ न्यूट्रिएंट्स ऐसे हैं जो किसी एक ख़ास टाइम पे अवेलेबल होते हैं, उनकी कंसंट्रेशन किसी एक ख़ास टाइम पर अवेलेबल होती है, किसी एक ख़ास मौसम में अवेलेबल होती है, दूसरे मौसम में और दूसरे टाइम पे उन न्यूट्रिएंट्स की कंसंट्रेशन वो नहीं होती। तो ये चीज़ हमें पता होनी चाहिए। सैम्पलिंग में टाइम ऑफ सैम्पलिंग भी बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। मिसाल के तौर पे availability of a many nutrients such as phosphorus increase during spring and summer month and there is some evidence that inorganic nitrogen level are higher in spring. तो जी हाँ स्टूडेंट, ये था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने इन सब चीज़ों को देखा, स्लज क्या होता है, सॉइल क्या होता है, तो सॉइल एनालिसिस क्या होता है, डस्ट क्या होता है। ये मटेरियल मैंने जिस बुक से लिया है, मैंने रेफरेंस के तौर पे वो बुक भी दे दी है। ये प्रैक्टिकल एनवायरमेंटल एनालिसिस की बुक है। तो आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।